दोस्तों, इस वीडियो में हम दिल्ली के जंतर मंतर पर प्रदर्शन कर रहे कुश्ती पहलवानों के बारे में भी बात करने वाले हैं और साथ में जम्मू कश्मीर के पूर्व गवर्नर Satyapal Malik साहब और हमारे देश के गृह मंत्री अमित शाह के बीच में जो स्टेटमेंट का वार चल रहा है उस पर भी बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि दिल्ली के जंतर मंतर पर प्रदर्शन कर रहे कुश्ती पहलवानों की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई करते हुए दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी किया है। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो भारत का प्रतिनिधित्व करते हैं उन पहलवानों के आरोप बेहद गंभीर हैं। सात कुश्ती पहलवानों ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर भारतीय कुश्ती संघ डब्ल्यूएफआई के अध्यक्ष बृजभूषण शरण के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने की मांग की थी। जी हां, पहलवानों के आरोप है कि बीजेपी सांसद बृजभूषण शरण ने महिला पहलवानों का यौन उत्पीड़न किया, जिनमें किशोरी भी शामिल बताई जाती है। जी हाँ, chief justice of India D Y Chandrachud की अध्यक्षता वाली बेंच ने दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी करते हुए कहा कि इस कोर्ट को इस मामले पर विचार करने की जरूरत है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने निर्देश में कहा कि याचिकाकर्ताओं की पहचान संशोधित करने की जरूरत है, केवल संशोधित हिस्सा ही सार्वजनिक तौर पर सामने आना चाहिए। दिल्ली पुलिस को जारी किए गए नोटिस पर शुक्रवार तक जवाब वापस आ जाए। जी हाँ, सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई याचिका में शीर्ष भारतीय कुश्ती पहलवानों का जिक्र था, जिनमें विनेश फोगाट और साक्षी मलिक का नाम भी शामिल बताया जाता है। वरिष्ठ वकील कपिल सिब्बल ने बताया कि इस याचिका को सात पहलवानों ने मिलकर दायर किया था। पहलवानों की ओर से सिब्बल ही कोर्ट में पेश हुए। उन्होंने बताया कि पहलवान अभी भी धरने पर बैठे हुए हैं। सिब्बल ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि यौन उत्पीड़न के आरोपों के बावजूद अभी तक एफआईआर दर्ज नहीं हुई है। युवा लड़की उस समय 16 साल की थी, उसने गोल्ड मेडल भी जीता था। उन्होंने ये भी जिरह की कि इस तरह के अपराध के मामले में जांच करने के लिए पुलिसकर्मियों पर भी मामला चलना चाहिए। जी हाँ, ये कपिल सिब्बल साहब ने कहीं ना कहीं बात रखी है। तो इस तरह से हमारे जो कुश्ती पहलवान हैं वो जंतर मंतर पर प्रदर्शन करते हुए देखे गए हैं। क्या माहौल हो चुका है देश का, यानी कि बीजेपी के जो सांसद साहब हैं उनके ऊपर एफआईआर करने में इतना वक्त लग जाता है, जब कुश्ती पहलवानों को इतनी मशक्क़त करना पड़ रही है अपने खिलाफ जो गलत हुआ है, अपने साथ जो गलत हुआ है, उनके लिए वो आवाज़ उठा रहे हैं कि एफआईआर दर्ज हो जाए, एफआईआर तक नहीं हो रही है। क्या है देश में, फिर आम जनता का क्या हाल होता होगा। खैर, अब मामला देखते हैं क्या होता है क्या नहीं। सांसद साहब के साथ बीजेपी क्या करती है क्या नहीं, उन्हें पद से हटाती है नहीं हटाती, एफआईआर होती है नहीं होती, आने वाला वक्त बताएगा। चलिए अब हम अगली खबर पर बात कर लेते हैं। तो जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल Satyapal Malik ने कहा है कि ये कहना गलत है कि उन्होंने 2019 के पुलवामा अटैक का मामला पद छोड़ने के बाद उठाया है। जी हाँ, आप सभी को पता होगा कि Satyapal Malik साहब ने जो तमाम आरोप लगाए थे, गृह मंत्री साहब ने उस बयान पर टिप्पणी करते हुए कहा था जिसमें ये बात निकलकर सामने आई थी कि Satyapal Malik जो तमाम आरोप लगा रहे हैं वो पद छोड़ने के बाद लगा रहे हैं। मलिक की ओर से इंटेलिजेंस की नाकामी से जुड़े बयान पर अमित शाह ने यह भी कहा था इंडिया टुडे कॉन्क्लेव में कि Satyapal Malik हमसे अलग होने के बाद ये आरोप लगा रहे हैं, जब पद पर थे तो चुप क्यों थे। शाह ने आगे कहा कि मैं पूरी प्रतिबद्धता के साथ यह कह सकता हूं कि बीजेपी ने ऐसा कुछ नहीं किया जिसे छिपाने की जरूरत पड़े। अगर हमसे अलग होने के बाद आरोप लगाता है कोई तो मीडिया और लोगों को इसका मूल्यांकन करना चाहिए। इसी जवाब में Satyapal Malik साहब ने पत्रकारों से कहा कि ये कहना गलत है कि मैंने पद छोड़ने के बाद पुलवामा अटैक का मामला उठाया। सीकर में पत्रकारों से बात करते हुए मलिक ने कहा कि उन्होंने ये मुद्दा उसी दिन उठाया था जिस दिन ये हमला हुआ था। जी हाँ, तो इस तरह का मामला सामने आया है। Satyapal Malik साहब और गृह मंत्री हमारे जो देश के, उनके बीच में जो जुबानी वार चलते हुए हम देख रहे हैं। अब दरअसल मुद्दा ये भी उठता है, सवाल ये भी उठता है कि Satyapal Malik साहब ने जो तमाम बातें की है उसकी जांच होना चाहिए। Satyapal Malik साहब क्या सही बोल रहे हैं, नहीं बोल रहे, इसकी भी जांच होना चाहिए। और पुलवामा जो अटैक हुआ है वो किसकी वजह से हुआ था, क्या फेलियर रहा था, उस पर भी जांच होना चाहिए। लेकिन क्या आपको लगता है जांच होगी? मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और वैसे जो पुलवामा अटैक में हमारे देश के वीर जवान शहीद हुए, उनके घर वाले भी जांच की मांग कर रहे हैं। जी चलिए अब हम अगली खबर पर आ जाते हैं। तो कांग्रेस ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यक्रम मन की बात पर हमला किया है। जी हाँ, अगले रविवार को मन की बात कार्यक्रम का सौवां प्रसारण होगा। कांग्रेस ने इस कार्यक्रम पर हमला करते हुए इसे मौन की बात करार दिया है। जी हाँ, मौन की बात, यानी कि मन की बात को कांग्रेस वालों ने मौन कर दिया। वैसे आप सभी को पता ही होगा कि जब कांग्रेस की सरकार थी, डॉक्टर मनमोहन सिंह जी देश के प्रधानमंत्री थे, तब उन्हें मनमोहन सिंह की जगह मौन मोहन सिंह कहने का काम भी बीजेपी किया करती थी। अब कहीं ना कहीं वही काम कांग्रेस वाले हमारे देश के प्रधानमंत्री जी के लिए कर रही है, कह रही है कि ये मन की बात नहीं है, ये मौन की बात है। खैर, कांग्रेस के कम्युनिकेशन चीफ जयराम रमेश ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पब्लिक रिलेशन मशीनरी रात दिन काम कर रही है, लेकिन वो अदानी और चीन जैसे अहम मामलों पर मौन हैं। 30 अप्रैल को होने जा रहे मन की बात के सौवें एपिसोड की सूचना को फैलाने के लिए पीएम की शक्तिशाली पीआर मशीन और टाइम काम कर रही है। इस बीच मौन की बात है, अडानी चीन Satyapal Malik के खुलासे और बर्बादी जो हो रही है छोटे-मोटे उद्योगों की, अन्य महत्वपूर्ण मुद्दों पर मोदी साहब की चुप्पी है, इसलिए हम इसे मौन की बात करार दे रहे हैं। जी हाँ, यानी कि आप समझ सकते हो, और रियली बात में दम भी है। जिन मुद्दों पर बात होना चाहिए थी उन पर ना होते हुए ऐसे मुद्दों पर बात होती है जिनका कोई महत्व ज़्यादा नहीं है। काश मोदी जी बात करते कि ये जो चीन है, ये चीन हमारी ज़मीन को निगलता जा रहा है, हमारी ज़मीन पर लगातार कब्जा करता जा रहा है, सड़कें बना रहा है, पुल बना रहा है। खुद हमारे देश की आर्मी कई बार इतला कर चुकी है, कई बार विदेशी अखबार दावे कर चुके हैं, खबरें छाप चुके हैं कि चीन भारत की ज़मीन को निगल रहा है। इस पर मोदी जी कुछ नहीं बोलते। अडानी का मामला बहुत बड़ा उठा, पूरी दुनिया में अडानी को लेकर खबरें छपी, दुनिया भर के बड़े-बड़े जो अखबार है उन्होंने पूरा एनालिसिस छापा। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद बहुत सारे सवाल खड़े हुए। राहुल गांधी लगातार पूछ रहे हैं कि बीस हज़ार करोड़ किसके हैं, सरकार को जवाब देना चाहिए। राहुल गांधी ने सवाल संसद में भी उठाए, लेकिन इसका जवाब नहीं दिया गया और ना कोई जांच हुई, ना ईडी सीबीआई कहीं ना कहीं जांच के लिए तैयार हुई, ऐसी जानकारियां मिलती हैं। इस पर भी मोदी जी को बोलना तो ज़रूर पड़ता है या पड़ेगा। राहुल गांधी ऐसी मांग उनसे कर रहे हैं। उसके बाद देश में जो छोटे-मोटे मझोले उद्योग है, जो एमएसएमई हैं, वो बर्बाद होते जा रहे हैं, इस पर बात मोदी जी को करना चाहिए। महंगाई जो इस देश में चल रही है उस पर मोदी जी को बात करना चाहिए कि महंगाई के को लेकर उनके पास क्या रणनीति है, क्या ऐसा प्लान है जिससे महंगाई को वो कम कर सके। क्योंकि अब तो 2024 के बिल्कुल चुनाव नज़दीक आ चुके हैं और वो तमाम वायदे, जब मोदी जी इस देश के पीएम नहीं थे, वो गुजरात के सीएम थे, पीएम बनने के लिए बिल्कुल लाइन में खड़े थे, कह सकते हैं बिल्कुल तैयार बैठे थे, उस समय तमाम मुद्दे उठाए थे कि बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार, वही मुद्दे अब गायब है, उन मुद्दों पर कोई बात नहीं होती है। लेकिन अब देखना ये है कि अन्य जो विधानसभा के चुनाव हो रहे हैं इसमें अगर बीजेपी को झटका मिला, चाहे वो कर्नाटका की बात कर ले तो कर्नाटका के तमाम सर्वे बता रहे हैं कि बीजेपी को कम सीटें आएगी, कांग्रेस को वहाँ जीतते हुए दिखा रहे हैं। दूसरी तरफ राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, झारखंड, इनमें भी आने वाले वक्त में चुनाव है। विपक्षी दल एकजुट होने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि लोकसभा के चुनाव के लिए एकजुट होंगे तभी बीजेपी से लड़ पाएंगे। तो कहीं ना कहीं बीजेपी पूरी तरह से चारों तरफ से घिरती हुई दिखाई देती है। आपको क्या लगता है, क्या बीजेपी हारेगी, बीजेपी जीतेगी? बीजेपी आने वाले वक्त में इस देश पर कितने दिनों तक और राज करेगी, कितने सालों तक और राज करेगी? आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। क्योंकि हमारे देश के गृह मंत्री साहब ने तो एक बार बोला था कि हम भी कांग्रेस की तरह आने वाले 50 सालों तक राज करेंगे। अभी तो उनके 10 साल ही पूरे होंगे 2024 में, 40 साल तक और, यानी कि अमित शाह जी के अनुसार। तो आप बताइए कितने सालों तक रहेंगे। ये था वीडियो, कैसा लगा ज़रूर बताएं। जानकारी ठीक ठाक लगी हो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। फिर मिलेंगे इस नए वीडियो में, तब तक के लिए आपके दोस्त को दिए इजाज़त, नमस्कार।